सभी बच्चों को मेरा प्यार भरा good evening. NCERT class 11 mathematics exercise 3.3, 3.1, 3.2, 3.3 के 1 टू 11 क्वेश्चंस का वीडियो मैंने अपलोड कर ली, कर दिया है। कोशिश की है समझाने की पूरी ईमानदारी से। राइटिंग थोड़ा गंदी है लेकिन समझ में आ जाएगा कि कहाँ 3 लिखा कहाँ 4 लिखा। अब गंदी है तो है, वो अच्छी नहीं कर सकते क्योंकि एक उम्र के बाद में राइटिंग अच्छी होती नहीं है। खैर, अब हम Question No. 12 से स्टार्ट करते हैं। NCERT का है, Question No. 12 से स्टार्ट करते हैं। देखिए ट्वेल्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, जरा समझने की कोशिश करिएगा। इसमें बहुत सारे फार्मूले हैं। <clears throat> Sine square A minus sine square B वाले फार्मूले थे, साइन ए प्लस बी वाले थे, sine A minus B, sine C D फार्मूले थे, बहुत सारे फार्मूले हैं। इसका मैंने वीडियो अपलोड कर, कर दिया है, मैं डिस्क्रिप्शन में फिर फार्मूले बता दूंगा। ठीक है, पहली एक्सरसाइज हमने वीडियो अपलोड कर दिया है। इसकी एक प्लेलिस्ट है, अगर प्लेलिस्ट 11th class की आप देखोगे तो पूरे आपको वीडियो मिल जाएंगे। लगभग लगभग पूरी तन्मयता से और बड़ी ईमानदारी से मैंने समझाने की कोशिश की है, समझ में आ जाना चाहिए मेरे हिसाब से। और अगर आपको लगे कि ठीक ठाक समझा रहा हूँ तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अगर आपको लगे। और लगेगा कि मैं टाइम पास कर रहा हूँ तो आप भी टाइम पास करके निकल जाइएगा। ओके, स्टार्ट करते हैं। ट्वेल्थ क्वेश्चन कह रहा है कि प्रूफ करिए sine square six x, sine square six x minus sine square four x, sine square four x is equal to sine two x into sine ten x, sine two x into sine ten x. देखिए इसके दो मेथड्स हैं, एक शॉर्टकट मेथड है और एक लंबा मेथड है। हम फर्स्ट मेथड आपको बताने जा रहे हैं जो कि शॉर्टकट मेथड है। शॉर्टकट का मतलब शॉर्टकट नहीं है, हम इस डेरिवेशन को कर चुके हैं, वहीं से हमने फॉर्मूला उठाया है। ठीक है, एक फार्मूला हमारे पास है, we know that, we know that कि sine square A minus sine square B, अगर कहीं पर ऐसा लिखा है sine square A minus sine square B, तो इसको डायरेक्ट हम लिख सकते हैं sine A plus B into sine A minus B. Direct हम इसको फार्मूले की तरह यूज कर सकते हैं। जब साइन ए प्लस बी और साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला बताया गया है, वहां इसका डेरिवेशन बताया गया है। ठीक है, सो अगर अब यहां पर फॉर्मूला उसका इस्तेमाल कर दें, हमारे पास क्या है, sine square six x minus sine square four x. तो साफ साफ दिख रहा है कि ए की जगह क्या लिखा हुआ है, सिक्स एक्स लिखा हुआ है, बी की जगह क्या लिखा है, फोर एक्स लिखा हुआ है। उठा के फॉर्मूला रख दीजिएगा। लेकिन ध्यान रखिएगा जब हम डायरेक्ट कोई फॉर्मूला यूज करते हैं तो हमको फार्मूला लिखना पड़ता है। ठीक है, क्योंकि अगर डायरेक्ट ये आंसर लिख दोगे तो प्रूफ that क्या होगा, एग्जामिनर ने कहा आपने क्या किया, ये लिख दिया इक्वल टू ये लिख दिया, तो आप लिखेंगे ना कि we are going to apply this formula. तो when you apply this formula, in the place of A you put six x, in the place of B you put four x. तो what you get, you get sine six x plus four x in one bracket into sine six x minus four x in other bracket. तो when you calculate it, it will get, you will get, not it will, ten x into sine two x. और I hope this is right hand side. तो एक तो ये फार्मूला हो गया, ये मेथड हो गया इस क्वेश्चन को लगाने का, ठीक है, ये भी सही मेथड है। लेकिन मान लिया ज़्यादा नंबर का क्वेश्चन आ गया, आपको लगेगा रे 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 तो डायरेक्ट हो गया, थोड़ा लंबा कर देते हैं, तो लंबा कर दीजिए। तो ज़रा सेकेंड मेथड देखिए, ये मेथड नोट कर लीजिएगा। सेकेंड मेथड में क्या होगा, <clears throat> L H S ले लिया हमने, साफ साफ दिख रहा है कि sine square A minus sine square B, यानी A square minus B square के फॉर्मूला पहले खो, खोल देंगे इसको, यानी इसको लिखेंगे हम, यहाँ से लिख रहे हैं, एक ब्रैकेट में sine six x minus sine four x और एक ब्रैकेट में लिखेंगे sine six x plus sine four x. ये तो सिंपल जो क्लास नाइन्थ वगैरह एट्थ वगैरह में फॉर्मूला था ना, A square minus B square is equal to A plus B A minus B. अब आपको यहाँ दिख रहा होगा sine C minus sine D और यहाँ sine C plus sine D का फॉर्मूला दिख रहा होगा, है ना। तो फार्मूला अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो you should write the formula, formula लिखना भी चाहिए। तो हम जानते हैं कि फार्मूला होता है sine C plus sine D का, क्या होता है, two sine C plus D by two into cos C minus D by two. ये sine C plus sine D का फार्मूला होता है, पढ़ा होगा आपने, ठीक है। हमने फार्मूले का एक वीडियो बनाया है और हमने इसके पहले वाले वीडियो में हमने उसके डिस्क्रिप्शन में दे भी दिया है, इसमें भी दे देंगे, तो फार्मूले देख लीजिएगा। तो एक तो ये फार्मूला आपको दिख रहा है यहाँ पर, ठीक है। एक formula sine C minus sine D का होता है, sine C minus sine D. फार्मूले बार बार नहीं लिखेंगे, एक बार लिख दिया एक क्वेश्चन में, अगर सेम फार्मूला हम यूज़ करेंगे डायरेक्ट हम लिख देंगे। तो sine C minus sine D क्या होता है, टू, या साइन और कॉस का जो प्लेस होता है वो बदल जाता है। तो ये आएगा two cos C plus D by two into sine C minus D by two. तो हम ये फार्मूला यहाँ अप्लाई कर दें, दिख रहा है sine C minus sine D, तो सी बोले तो सिक्स एक्स और डी बोले तो फोर एक्स। तो sine C minus sine D क्या लगेगा, ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करो, two cos six x plus four x by two into sine six x minus four x by two. ये तो पहले ब्रैकेट का फार्मूला आपने अप्लाई किया, अब चूंकि ब्रैकेट बढ़ा जाएगा तो ये फार्मूला हम फिलहाल रब किए दे रहे हैं, ये फार्मूला आपने देख ही लिया है कौन सा फार्मूला अप्लाई करना है, ठीक है। <clears throat> अब यहाँ क्या दिख रहा है, sine C plus sine D लगेगा, तो फार्मूला सेम होता है, साइन कॉस का जो प्लेस होता है वो चेंज हो जाता है। तो इसको क्या लिखेंगे, two sine six x plus four x by two into cos six x minus four x by two. ये हमने फॉर्मूला लगा दिया sine C plus sine D का, है ना। यहाँ क्या होगा, टू कॉस, जरा ध्यान से देखिए, six x plus four x will be ten x by two बोले तो फाइव एक्स, तो टू कॉस फाइव एक्स, ये क्या आएगा, sine six minus four two, two by two x हो जाएगा साइन एक्स इन टू, ये ब्रैकेट अच्छा बंद कर दो, अच्छा लगेगा। ये क्या आएगा, two sine five x into cos x. अब थोड़ा दिमाग लगाइए कि ये भी एंगल फाइव एक्स है, ये भी एंगल फाइव एक्स है, ठीक है, ये दोनों एक बिरादर के लग रहे हैं, इनको एक साथ लिख दो। तो two sine five x into cos five x एक ब्रैकेट में कर दो और two sine x into cos x एक ब्रैकेट में कर दो। अगर आपको फॉर्मूला याद हो तो two sine A cos A का फॉर्मूला साइन टू ए का होता था। अगर two sine theta into cos theta लिखा हुआ है, अब आप कहेंगे यहाँ क्यों नहीं आप बोल रहे हैं, पहले यहाँ की बात कर लेते हैं। तो ये साइन टू थीटा लिखा हुआ है, यानी जो भी ये एंगल होता है ना उसका डबल हो जाता है। तो यहाँ थीटा की जगह फाइव एक्स लिखा हुआ है, तो ये हो जाएगा साइन टेन एक्स और ये हो जाएगा साइन टू एक्स, और this is equal to right hand side. तो यहाँ दो तरीके के फॉर्मूले लगे, एक sine C plus sine D और sine C minus sine D, और एक साइन टू थीटा का फॉर्मूला हमने पढ़ रखा है कि अगर साइन टू थीटा है तो इसको लिख सकते हैं two sine theta into cos theta. तो ये फॉर्मूला यहाँ पर अप्लाई किया। तो this is question number twelve. Okay, देखिए क्वेश्चन ट्वेल्व क्या है, cos square two x minus cos square six x is equal to tick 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 जो भी लिखा हुआ है, ठीक है। अब आपको लगेगा कि तो बिल्कुल पीछे वाला फॉर्मेट है, जी हाँ वही फॉर्मेट है। तो यहाँ पर क्या करेंगे आप, cos square two x minus cos square six x लिख दीजिए। देखिए इसका, इस स्क्वायर का मतलब समझ लीजिए पहले थोड़ा सा। इसका मतलब ये कॉस टू एक्स का होल स्क्वायर लिखा हुआ है, ठीक है, यानी ये एक्चुअली भी जो लिखा हुआ है वो क्या लिखा है, ये लिखा है कॉस टू एक्स का whole square minus cos six x का होल स्क्वायर, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो आपको देखने से कुछ लग रहा होगा एक फॉर्मूला, फिर वही A square minus B square, एक ब्रैकेट में ए प्लस बी, एक में ए माइनस बी, यानी एक में आएगा cos two x plus cos six x और एक में आएगा cos two x minus cos six x. अब आपको इसके पहले वाले क्वेश्चन में sine C plus sine D, sine C minus sine D दिख रहा था, यहाँ पर cos C plus cos D और cos C minus cos D होता है, तो ये लिख देते हैं फार्मूला, बाद में रब करेंगे हम। देखिए cos C plus cos D, ये सी डी एक इंडिकेटर्स होते हैं कि one angle is considered as C, other angle is considered as D. C D को इसके रिश्तेदार नहीं है, ध्यान रखिएगा। तो इसका फॉर्मूला होता है two cos C plus D by two into cos C minus D by two. तो ये cos C plus cos D का फॉर्मूला है जो हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे, है ना। अच्छा, एक फॉर्मूला यहाँ अप्लाई होगा cos C minus cos D का, तो ये होता है minus two sine C plus D by two into sine C minus D by two. इस फार्मूले में थोड़ा सा कंफ्यूजन है। कंफ्यूजन ये है कि कहीं कहीं पर यहाँ से माइनस कॉमन ले लेते हैं, है ना, एंगल से। तो जब माइनस कॉमन लेते हैं तो ये बन जाता है साइन माइनस थीटा, और साइन माइनस होता है माइनस साइन थीटा। तो इस माइनस को हटा देते हैं और यहाँ लिख देते हैं sine D minus C by two. तो कंफ्यूज मत होना, मतलब ये फॉर्मूला ऐसे भी लिखा जाता है two sine C plus D by two into sine, यहाँ D minus C by two हो जाता है, मतलब एंगल जो है वो पलट जाता है। पलट इसलिए जाता है क्योंकि यहाँ पर माइनस कॉमन ले लिया गया है और साइन माइनस थीटा का फॉर्मूला माइनस साइन थीटा होता है, उसे अप्लाई करने की वजह से हटा दिया गया। तो अगर ये फॉर्मूला अप्लाई हो या ये फॉर्मूला अप्लाई हो तो कंफ्यूज ना होना, तो सेम फार्मूला is there. तो हम इसको रब कर रहे हैं because चूंकि राइटिंग गंदी है तो हम ज़्यादा रनिंग बिटवीन द विकेट हमारा हो जाता है साफ साफ लिखने के चक्कर में। तो ये दोनों फार्मूले पहले देख लीजिएगा। Now we are going to apply this formula. क्या फार्मूला अप्लाई करेंगे? यहाँ पर sine C plus sine D लगा देते हैं, तो आएगा two two cos two x plus six x by two into cos two x minus six x by two. ये तो पहला ब्रैकेट हो गया है ना, और ये है cos C minus cos D. तो हम ऐसा करते हैं, माइनस अप्लाई नहीं करते, माइनस नहीं लिखता हूं मैं, तो यहाँ लिखेंगे two sine two x plus six x by two into sine, हमने क्या कहा कि आप d minus c by two कर दो, ठीक है, यानी six x minus two x by two, six x minus two x by two. कोई कंफ्यूजन नहीं हुआ होगा, ऐसे भी लिख सकते हो। और आप कहेंगे नहीं हम तो सीधा सीधा लिखेंगे, जरा थोड़ा राइटिंग गड़बड़ है या ऐसे स्लोप जा रहा है, लेकिन अब उसको बताया ना कि इस एज में नहीं सुधार सकते, कोशिश कर रहा हूँ साफ साफ लिखूँ। तो ये आएगा two cos देखिए six plus two eight, eight by two तो फोर एक्स, तो टू कॉस फोर एक्स हो गया। यहाँ पर देखिए cos two x minus six minus four minus four upon two minus two, तो कॉस माइनस टू एक्स हो गया इन टू, इसको बंद ही कर दो ब्रैकेट में, बिरादर एक ही है। यहाँ पर देखिए two sine six plus two eight, eight upon two four, यानी sine four x into sine यहाँ पे टू एक्स आएगा। देखिए ये यहाँ माइनस गड़बड़ कर रहा है, क्योंकि हम फॉर्मूला पढ़ चुके हैं कि कॉस अगर माइनस थीटा हो तो ये कॉस थीटा होता है, यानी अगले स्टेप में ये पॉजिटिव हो जाएगा और माइनस अपने आप हट जाएगा और इसका कोई चेंज नहीं होगा, हटा देंगे माइनस। अब देखो फोर एक्स ये एंगल है, फोर एक्स ये एंगल है, दोनों बिरादर एक साथ लिख देते हैं, तो हम क्या लिख देंगे टू साइन फोर एक्स एक ब्रैकेट में और कॉस फोर एक्स इसके साथ में, ये एक ब्रैकेट हो गया, और टू साइन टू एक्स और इंटू कॉस टू एक्स एक ब्रैकेट में कर दिया। अभी इसके पहले आप फॉर्मूला लगाए हैं साइन टू ए का होता है two sine A cos cos A, sine two theta होता है, यानी two sine four theta into cos four theta sine two theta होता है। थीटा बोले तो जो भी एंगल है उसका डबल हो जाएगा, तो ये साइन एट एक्स हो जाएगा, ये हो जाएगा sine eight x into sine four x, और यही राइट हैंड साइड है और हैंस प्रूव्ड हो गया। ठीक है, तो this is the question number thirteen. I hope tough नहीं है। यहाँ भी cos square A minus cos square B का डायरेक्ट फॉर्मूला होता है, cos A plus sine A plus B into sine B minus A plus B into A minus B होता है, लेकिन ना अप्लाई करिए, प्रोसीजर अप्लाई कर दिए। Okay, this is question number thirteen. Okay, देखिए फोर्टीन क्वेश्चन क्या कहता है, sine two x plus two sine four x plus sine six x is equal to four cos square x into sine four x. हमें ये क्वेश्चन नहीं मालूम कि हम सॉल्व कैसे करेंगे। ठीक है, हमें थोड़ा सा दिमाग भी लगाना पड़ेगा। हमने पहले एल एच एस ले लिया और ले लिया, मतलब हम ले नहीं रहे हैं, लिया हुआ रखा हुआ है। देखिए अगर हम अपने राइट हैंड साइड को देखें, होता क्या है कि लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड ले आओ, अच्छी बात है, राइट से लेफ्ट ले आओ, अच्छी बात है, लेफ्ट थोड़ी दूर तक सॉल्व करो, राइट सॉल्व करो, एक स्टेज पे आके दोनों की वैल्यू सेम आ जाए, वो भी अच्छी बात है। देखिए अगर राइट हैंड साइड को देखें तो हमारे रिजल्ट में साइन फोर एक्स तो लाना है और लेफ्ट हैंड साइड में साइन फोर एक्स दिया हुआ है पहले से, इसका मतलब चूंकि राइट में साइन फोर एक्स को लाना है इसलिए लेफ्ट में उसको छेड़खानी नहीं करेंगे। तो हमने कहा तुम बेटा बैठे रहो, इन दोनों को एक साथ लिख देता हूं। तो हमने क्या किया, sine two x plus sine six x को एक साथ कर दिया और टू साइन फोर एक्स को अलग कर दिया। अलग मतलब इसको छेड़ेंगे नहीं, बस ऐसा नहीं इसको छोड़ेंगे, छोड़ेंगे भी नहीं लेकिन छेड़ेंगे भी नहीं। अब यहाँ पर sine C plus sine D का फॉर्मूला दिख रहा है। अभी इसके पहले वाले क्वेश्चन में था sine C plus sine D क्या होता है, two sine C plus D by two into cos C minus D by two. तो इसको क्या लिखेंगे, टू साइन सी बोले तो two x plus six x by two और into cos two x minus six x by two और plus two sine four x. Two sine, देखो two x plus six x करोगे तो एट आएगा, एट अपॉन टू करोगे तो फोर आएगा, तो ये टू साइन फोर एक्स हो गया। ये क्या आएगा, कॉस टू एक्स में माइनस का सिक्स करोगे तो माइनस का फोर आएगा, माइनस का फोर को टू से डिवाइड करोगे तो माइनस का टू एक्स आएगा और plus two sine four x. अभी हम बता चुके हैं कि sine minus cos minus theta cos theta होता है, यानी माइनस अपने आप हट जाएगा और यहाँ से आपको two sine four x common दिख रहा होगा, तो two sine four x common ले लीजिए, अंदर क्या बचेगा, क्योंकि ये हट गया आपका, एक मिनट, कुछ कॉमन ठीक है, यहाँ पर आएगा cos two x plus one. एक बात ध्यान रखिएगा, कॉस टू एक्स का सबसे बड़ा सबसे बड़ा सबसे बड़ा दुश्मन वन होता है आपका, चाहे जहां प्रूफ हो, कॉस टू एक्स हमेशा पहले वो फॉर्मूला अप्लाई करने की कोशिश करेगा जो वन को कैंसिल कर दे। तो कॉस टू एक्स के हमारे पास तीन फार्मूले थे। कॉस टू एक्स का एक फार्मूला है cos square x minus sine square x, एक फार्मूला है two cos square x minus one और एक है one minus two sine square x. तो इन तीन में से दो फार्मूले जिसके पास वन है और वन को कैंसिल करने की ताकत है वो ये दो है। तो आपको इन दोनों में से वो चुनना है जो वन को कैंसिल कर दे। साफ साफ दिख रहा है भाई इस फार्मूले में माइनस वन आ रहा है, अगर इस फार्मूले को हम अप्लाई कर देते हैं तो इस वन को कैंसिल करेगा। ध्यान रखिए चाहे जो प्रूफ कर रहे हो ट्रिग्नोमेट्री में अगर कॉस टू एक्स के साथ अगर वन आता है तो वो कॉस टू एक्स पटक के मारता है वन को पहले, तो वन को कैंसिल कर दो। रिजल्ट क्या आ रहा है वो अलग की बात है, रिजल्ट से हमसे बात मतलब है। तो यानी टू साइन फोर एक्स और ये आएगा two cos square x minus one plus one, ये कैंसिल हो गया। अब देखो ये सब मल्टीप्लाई में लिखे हुए हैं, टू टू ज़ार फोर, तो फोर ये हो गया, कॉस स्क्वायर एक्स हो गया, साइन फोर एक्स हो गया, यही तो आपका राइट हैंड साइड है। अब आप कहेंगे अरे वाह आपको कैसे मालूम हुआ, ऐसे लगेगा हमको नहीं मालूम था, सच में नहीं मालूम था। हमने ये देखा कि हमारे राइट हैंड साइड में साइन फोर एक्स ला रहे, तो हमने कहा भाई साइन फोर एक्स चूंकि ला रहे हैं तो इसको काहे छेड़ा जाए, इसको छेड़ा नहीं और अपने आप फॉर्मूला लग गया, ठीक है। और फिर प्रैक्टिस तो होती है, इसको करेंगे ही। तो this is question number 14। <clears throat> देखिए फिफ्टींथ क्वेश्चन क्या कह रहा है, cot four x sine five x plus sine three x is equal to cot x sine five x minus sine three x. इसके दो तरीके क्वेश्चन लगाने की है। पहला तरीका यह है कि भाई कॉट को साइन कॉस में कन्वर्ट कर दें, यहाँ sine C plus sine D formula लगा दें और कुछ कुछ कैलकुलेट कर लें।
दूसरा फिर राइट हैंड साइड ले लें, यहाँ पे sine C minus sine D लगा दें, कुछ कैलकुलेट कर लें और दोनों साइड इक्वल हो जाएंगे। लेकिन मेरा जो मन ये कह रहा है कि भाई ये दोनों रिश्तेदार हैं साइन कॉस, ये एक दूसरे को ध्यान से देख रहे हैं, मेरे फूफा मेरे मामा, और ये दोनों रिश्तेदार हैं, तो एक एक रिश्तेदार को एक एक के साथ ले आओ। ऐसा करते हैं कि हम कॉट फोर एक्स लिखा रहने देते हैं और इस कॉट एक्स को इधर ले आते हैं, ठीक है, और इधर ये लिखा रहने देते हैं sine five x minus sine three x और upon sine five x plus sine three x. अब तो कुछ कुछ दिख रहा होगा, ये एक जैसा एक तरफ हो गया, एक जैसा एक तरफ हो गया, थोड़ा अच्छा लगेगा ना, फ्रेंड फ्रेंड एक साथ है। अब आप राइट हैंड साइड ले लीजिएगा और sine C minus sine D और sine C plus sine D लगा दीजिएगा, अपने आप कट पीट के जो आना होगा आ जाएगा। तो टेकिंग आर एच एस, अब आप कहेंगे लेफ्ट हैंड साइड से लगाएं, तो मैं लेफ्ट हैंड साइड से लगाने में क्या होगा, इस फोर एक्स को फाइव और थ्री में कन्वर्ट करना थोड़ा सा टेढ़ी खीर है, टेढ़ी नहीं बहुत टेढ़ी खीर है, तो दिक्कत आएगी, इसलिए बड़े को तोड़ के छोटा बना दीजिएगा। तो हमने टेकिंग आर एच एस ले लिया और टेकिंग आर एच एस में ले लिया, अपने आप आ गया, टेकिंग आर एच एस हो गया, तो आर एच एस से नोट कर लिया हमने, मतलब नोट नहीं कर रहे हैं, नोट है ये। अब देखो यहाँ पर sine C minus sine D दिख रहा है, अब इसके पहले बता चुके हैं sine C minus sine D क्या होता है, two cos C five x, two cos C plus D by two और into sine C minus D by two. ध्यान रखिए sine C minus sine D है, cos C minus cos D अलग होता है, वो होता है minus two sine C plus D by two into sine C minus D by two upon यहाँ पर sine C plus sine D लगा दिया तो क्या आ गया, two sine five x plus three x by two into cos five x minus three x by two. अब थोड़ा मैथमेटिकली कैलकुलेशन कर लो, ये टू टू भाई साहब तो कैंसिल हो गए, ये हो गया कॉस, देखिए five x plus three x हो गया eight x, eight x by two हो गया four x, cos four x into पाँच में तीन माइनस करो तो दो आएगा, नीचे दो से डिवाइड करोगे तो वन एक्स बचेगा, तो साइन एक्स बचेगा अपान ये करोगे तो साइन फोर एक्स आएगा और ये करोगे तो कॉस एक्स आएगा। आप ध्यान से देखिएगा ये four x four x angle same है और कॉस अपान साइन आपने पढ़ा है कॉट, तो ये लिखा है cot four x, cot four x और साइन अपान कॉस टेन होता है, ये टेन एक्स हो जाएगा। अब चूंकि आपको अपान में कॉट लाना है और आप जानते हैं टेन का उल्टा कॉट होता है, तो ये टेन नीचे आ जाएगा, तो ये हो जाएगा cot four x upon cot x It is equal to right hand side, left hand side. R H S तो लेके हम चले थे, यही एल एच एस है। तो दोनों तरीके हैं, आप चाहो तो सी डी फार्मूला यहाँ अप्लाई करके लेफ्ट हैंड साइड सॉल्व कर लो, फिर सी डी यहाँ अप्लाई करके राइट हैंड साइड सॉल्व कर लो, और कह तो दोनों साइड इक्वल हैं या एक तरफ ले आओ, जैसा भी आप चाहें आप कर सकते हैं, यू आर फ्री। ठीक है, देखिए क्वेश्चन 16 क्या कह रहा है कि cos nine x minus cos five x upon sine seventeen x minus sine three x, ये जो भी लाना है आ जाएगा। आपको टेकिंग एल एच एस ले हो गया और ले लिया हमने, हम नोट नहीं कर रहे हैं, ये नोट कर लिया हमने। अब आप कहें अच्छा भाई ये नोट नहीं कर रहे, नोट कर लिया तो फर्जी नहीं चलेगा, अरे कोई दिक्कत नहीं, मालूम है एल एच एस ले लिया। देखो इसमें दिख रहा है आपको cos C minus cos D, answer आएगा नहीं आएगा हमको नहीं मालूम, हम अपना फॉर्मूला अप्लाई करते हैं, आना होगा तो आ जाएगा, नहीं आना होगा तब भी आ जाएगा अगर गलती नहीं है तो। तो cos C minus cos D अभी हमने क्या बताया, minus two sine C plus D by two into sine C minus D by two. याद, याद ध्यान रखिएगा, माइनस लगाएंगे तो सी माइनस डी लिखेंगे और माइनस नहीं लगाएंगे तो डी माइनस सी लिखेंगे। यानी यहाँ अप्लाई फॉर्मूला कौन करेंगे, टू साइन माइनस का होगा two sine nine x plus five x by two into sine nine x minus five x by two. हम राइट हैंड साइड में नहीं जा रहे हैं कि हमको लाना है, आएगा नहीं आएगा नहीं मालूम, हम लेफ्ट हैंड साइड से एक फार्मूला जो विजिबल है, जो दिख रहा है, वो अप्लाई हम कर रहे हैं। ठीक है, अपान में आ जाओ, ये लिखा sine C minus sine D, तो अभी हम बता चुके हैं two cos C plus D by two into sine D minus C by two, तो आएगा two cos seventeen x plus three x by two, ये एंगल है, into sine seventeen x minus three x by two, ये टू टू कट गया, माइनस साइन, अब नौ पाँच चौदह बटे दो सात एक्स आएगा, तो साइन सेवन एक्स आ गया into sine nine minus five four, four upon two two, two x आ गया upon cos seventeen plus three twenty, twenty by two ten, तो कॉस टेन एक्स आ गया into sine seventeen minus three fourteen by two seven x हो गया। क्योंकि सब मल्टीप्लाई में है तो ये भाई साहब कैंसिल हो गया, ये आ गया minus sine two x upon cos ten x. क्या हमने कुछ टेक्नोलॉजी लगाई? नहीं, हमको फार्मूला दूर से दिख रहा था, the formula I have applied, this is equal to right hand side, hence proved. ये चूंकि फार्मूले आपको पता है, बहुत सारे बार आप यूज कर चुके हैं, इसलिए इसमें ज़्यादा हम बार बार फार्मूला नहीं लिख रहे हैं। ओके, तो this is question number sixteenth.
सेवनटीन्थ क्या कह रहा है, sine five x plus sine three x upon cos five x plus cos three x is equal to tan four x. क्या लाना है वो बात की बात है। बड़ी चीज़ लेफ्ट हैंड साइड है तो बड़े को ही तोड़ना आसान हो जाता है, छोटे को बड़े में कन्वर्ट करना थोड़ा दिक्कत है। देखिए अगर हम लेफ्ट हैंड साइड ले लें, ले लिया हमने, तो आपको ऊपर कोई फॉर्मूला दिख रहा है? बोले हमें नहीं दिख रहा, बताओगे तब दिखेगा। चलिए दिख रहा है, क्या दिख रहा है? ऊपर दिख रहा है sine C plus sine D, नीचे दिख रहा है cos C plus cos D. बस अप्लाई कर दो। हमने एल एच एस नोट कर लिया। Sine C plus sine D क्या होता है? Two sine C plus D by two into cos C minus D by two upon, नीचे क्या लगेगा formula, cos C plus cos D. Cos C plus cos D का होता है two cos C plus D. तो राइटिंग गंदी है, कोशिश मैं करता हूँ लिखने की, लेकिन अब ठीक है जो है, क्या किया जाए, कंटेंट ठीक है, समझ में आएगा जो लिख रहे हैं। टू टू कैंसिल हो गया, ये हो गया ऊपर साइन, देखिए पाँच प्लस तीन आठ, आठ बटे दो फोर, तो साइन फोर एक्स आएगा into cos five minus three करोगे टू, टू से डिवाइड करोगे तो वन एक्स बचेगा, नीचे क्या आएगा cos four x into cos x, ये कैंसिल हो जाएगा। और हम जानते हैं साइन अपान कॉस टेन होता है, एंगल फोर एक्स है, तो this is value will become tan four x और this is right hand side. यही हमें प्रूफ करना था, ठीक है। Okay, this is question number seventeen. देखिए एटीन्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है कि sine x minus sine y upon cos x plus cos y is equal to something जो भी लाना है। फिर वही दिख रहा है आपको, बोले है दिखता आपको बहुत जल्दी दिख जाता है, नहीं आपको भी दिख रहा है। क्या दिख रहा है? Sine C minus sine D दिख रहा है और cos C plus cos D दिख रहा है। तो हमने एल एच एस नोट कर लिया। Sine C minus sine D हमने क्या बताया, two cos x plus y by two into sine x minus y by two upon, ये क्या दिख रहा है, cos C plus cos D क्या होता है, टू कॉस, इसके पहले वाले क्वेश्चंस में हमने फॉर्मूले यूज किए हैं, x plus y by two into cos, इसमें दोनों कॉस होते हैं, कॉस वाले में प्लस वाले में दोनों कॉस होते हैं और माइनस वाले में दोनों साइन होते हैं, साइन निगेटिव आता है। ये टू से टू कट गया, ये सेम है। अब देखो यहाँ पर एंगल सेम है और साइन अपॉन कॉस क्या होता है, टेन, तो ये tan x minus y by two आ जाएगा, tan x minus y by two, और यही आपका राइट हैंड साइड है। हमने कुछ नहीं किया, हमें क्वेश्चन दूर से दिख रहा है कि इसको लगाया कैसे जाए, ठीक है, इसको नोट करिए।
देखिए क्वेश्चन नाइनटीन क्या कह रहा है, sine x plus sine three x upon cos x plus cos three x is equal to tan two x. पहले इस वीडियो को पॉज करके आप इसको लगाने की कोशिश करिए। बोले हम तो नहीं करेंगे, हम तो ऐसे उतार देंगे, उतार दीजिए। क्या दिख रहा है आपको, sine C plus sine D और cos C plus cos D लगा दीजिए। Sine C plus sine D क्या होता है, two sine C plus D by two into cos C minus D by two upon cos C plus cos D क्या होता है, two cos C plus D by two into cos C minus D by two. अब देखो इसको हम कैलकुलेट थ्री एक्स है, इसको हम काहे को कैलकुलेट करें भाई, जब वो एज it is cancel हुआ जा रहा है तो हटा दो उसको, ये भी हट हट जाएगा। ये कितना आएगा, ऊपर आएगा sine x plus three x four x by two हो जाएगा two x upon cos two x. This is the value of tan two x. और प्रूफ क्या करना है, यही आपके राइट हैंड साइड में प्रूफ करना था, ठीक है। साफ साफ दिख रहे हैं, यहाँ टेक्नोलॉजी नहीं है, बाई चांस टेक्निकल भी हो सकते हैं, ठीक, नोट करिए। देखिए ट्वेंटी क्वेश्चन कह रहा है कि sine x minus sine three x is equal to sine square x minus cos square x is equal to जो भी लाना है वो अपने आप देखिएगा। हर जगह सी डी फॉर्मूला ना दिमाग लगाइएगा, थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। देखो ऊपर तो sine C minus sine D दिख रहा है, नीचे क्या दिख रहा है आपको। अब आप कहेंगे साहब इसको A square minus B square लगा दो, अगर A square minus B square लगा भी दिया आपने तो भाई एक ब्रैकेट में आएगा sine x plus cos x. मान लिया डिनोमिनेटर में आपने एक ब्रैकेट लिख दिया sine x plus cos x और एक में लिख दिया sine x minus cos x, तो भाई ये कोई फार्मूला नहीं होता है ना, sine C plus cos D थोड़ी फार्मूला होता है, तो यानी ये फार्मूला यहाँ अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। थोड़ा सा दिमाग लगाइए आप जरा। अभी थोड़ी देर पहले इस क्वेश्चन में हम बात कर रहे थे कि भाई एक फार्मूला होता है कॉस टू एक्स का, ये होता है cos square x minus sine square x. ध्यान से देखिए, the same formula is given, minus की दिक्कत है तो ऐसा करते हैं एलएचएस लेकर के ऊपर नीचे से माइनस कॉमन ले लेते हैं, क्योंकि डिनोमिनेटर में क्या चाहिए, डिनोमिनेटर में चाहिए cos square x minus sine square x, तो हम डिनोमिनेटर में माइनस कॉमन ले लें तो काहे को बाहर माइनस लिखेंगे ना, ऊपर भी माइनस कॉमन ले लें, तो ऊपर लेंगे तो क्या हो जाएगा, ऊपर ये उल्टा हो जाएगा sine three x minus sine x. तो अब ऊपर तो दिख रहा है आपको sine C minus sine D, लगा दो। Sine C minus sine D क्या होता है, two cos C plus D by two into sine C C minus D, क्या लिख रहा हूं भाई, minus D by two upon, और ये फार्मूला कॉस टू एक्स का होता है। आप कहें ना मालूम हो तो मालूम तो होना पड़ेगा आपको, कुछ फार्मूले याद भी करने पड़ेंगे, ठीक है।
उसमें क्या पेज पलट के देख लो, एग्जाम में क्या करोगे, एग्जाम में पेज थोड़ी पलटोगे। तो आप देखो ध्यान से, ये आएगा टू कॉस, ध्यान से देखिएगा, three x plus x four x, four x by two क्या हो जाएगा, two x into sine three x minus x two x by two sine x और अपान कॉस टू एक्स, ये कैंसिल हो जाएगा, ये टू साइन एक्स आ गया और यही आपका राइट हैंड साइड है। अब आप कहेंगे आपने इसमें A square minus B square क्यों नहीं लगाया? भाई अगर लगा भी देते तो एक ब्रैकेट में cos x sine x plus cos x आता तो sine x plus sine C plus cos D का फार्मूला नहीं होता ना, तो ये भी देखना पड़ेगा कौन सा फार्मूला होता है, ठीक है। इसको नोट करिए, this is question number 20। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है कि cos four x plus cos three x plus cos two x upon sine four x plus sine three x plus sine two x is equal to cot three x. कैसे लगेगा हमको नहीं मालूम। अब आपको अच्छा आपको कोई मालूम ही नहीं है तो क्वेश्चन कैसे लगा रहे हो? नहीं मालूम तो है लेकिन अब ड्रामा करना पड़ता है ना। देखिए हमारा जो राइट हैंड साइड है ना वो आ रहा है कॉट थ्री एक्स, और कॉट थ्री एक्स होता है cos three x upon sine three x. अब प्लस लगा हुआ है इसलिए कुछ कैंसिल भी नहीं कर सकते, मल्टीप्लाई होता तो कोशिश करते। तो हम इसको छेड़ेंगे नहीं क्योंकि इसकी रिक्वायरमेंट हमारी है, और इन दोनों को एक साथ लिख देंगे। तो हम क्या करेंगे, cos four x plus cos two x को एक साथ लिख दिया और इस cos थ्री एक्स को बाद में लिख दिया, लिखेंगे साथ में ही मतलब, लेकिन इसको हमको डिस्टर्ब नहीं करना है। उसी प्रकार से sine four x plus sine two x को एक साथ लिख दिया और यहाँ पर साइन थ्री एक्स लिख दिया। अभी चूंकि साइन कॉस अपान साइन नहीं आएगा ना, ये मल्टीप्लाई में होता तो आ जाता। अब देखो यहाँ पर cos C plus cos D का फॉर्मूला लगा दिया, क्या होता है two cos four x plus two x by two into cos four x minus two x by two और प्लस कॉस थ्री एक्स ऐसे ही लिखा रहने दीजिए। अपान देखिए जरा, अपान में है sine C plus sine D लगा दो तो क्या होता है two sine four x plus two x by two into cos four x minus two x by two plus sine three x. और भैया ये कैंसिल मत कर देना क्योंकि ये मल्टीप्लाई में नहीं है, ये प्लस साइन इज देयर, तो you can not cancel it, है ना। इसमें क्या लिखा, चार दो छः, six x by two three x हो जाएगा, तो ऊपर क्या आएगा टू कॉस थ्री एक्स हो जाएगा और इंटू ये क्या आएगा, ये कॉस एक्स आएगा और प्लस कॉस थ्री एक्स लिखा रहने दो। अपान देखो जरा, ये चार दो छः बटे दो थ्री आएगा तो ये टू साइन थ्री एक्स हो जाएगा into cos x हो जाएगा प्लस साइन थ्री एक्स हो जाएगा। अभी भी कैंसिल मत कर देना, ऊपर से कॉस थ्री एक्स कॉमन ले लो भाई, मल्टीप्लाई में होगे तब कैंसिल होगा ना। अगर मान ले कहीं पर x plus y upon x minus y है तो एक्स एक्स कैंसिल थोड़ी हो जाएगा, तो मल्टीप्लाई के केस में होता है, तो यहाँ नहीं कर सकते ना हम। अब देखिए आपको ऊपर से कॉस थ्री एक्स कॉमन दिख रहा है, लिख दीजिए cos three x common, cos three x common, तो अंदर क्या बचेगा, अंदर बचेगा two cos x plus one, two cos x plus one, और नीचे कॉमन क्या दिख रहा है, ये पूरा स्टेप वन होता है ना, मल्टीप्लाई में ये लिखे हैं तीनों स्टेप, लेकिन प्लस यहाँ घुसा हुआ है, तो नीचे से क्या कॉमन दिख रहा है, साइन थ्री एक्स, अंदर क्या बचेगा, अंदर बचेगा two cos x plus one. अब ये वाला ब्रैकेट इसके साथ मल्टीप्लाई में ये कैंसिल हो जाएगा, तो ये क्या आएगा, cos three x upon sine three x, this is the value of cot three x, ये आ गया कॉट थ्री एक्स, यही आपका राइट हैंड साइड है, है ना। तो चूंकि थ्री एक्स लाना था इसलिए हमने थ्री एक्स को डिस्टर्ब नहीं किया और अपने आप फॉर्मूला दिख गया यहाँ पर। तो this is the question number twenty one, note down it. देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि cot x cot two x minus cot two x cot three x minus cot three x cot x is equal to one. देखिए इसके दो तरीके हैं, <clears throat> या तो हम कुछ चीज़ें लेफ्ट हैंड साइड में ले जाएं, राइट हैंड साइड में जाएं, ले जाएं, कोई फॉर्मूला बनाने की कोशिश करें। हमारे दिमाग में एक चीज़ आ रही है इसको नए सिरे से सॉल्व करने के लिए कि यहाँ पर तीन प्रकार के एंगल हैं, एक एंगल थ्री एक्स है, एक एंगल टू एक्स है और एक एंगल एक्स है। तो हम इनको आपस में रिलेट कर दें, मतलब हम यहाँ पर प्रूफ करने के लिए फॉर्मूला लगा दें कॉट थ्री एक्स का, फॉर्मूला किसका लगा दें, कॉट थ्री एक्स का, और कॉट थ्री एक्स का ना लगा दें, कॉट थ्री एक्स कर दें cot two x plus x, तो तीनों एंगल इंट्रोड्यूस हो जाएंगे, टू एक्स भी आ जाएगा, एक्स भी आ जाएगा और थ्री एक्स भी आ जाएगा। और कॉट ए प्लस बी का जो फार्मूला होता है वो थोड़ा टेक्निकल फार्मूला होता है, कॉट ए प्लस बी का ये होता है cot A into cot B minus one upon cot B plus cot A. अब आप कहेंगे आपने उल्टा क्यों लिखा भाई, प्लस में तो आप cot A plus cot B ले सकते हैं, जानबूझ के cot B plus cot A क्यों लिखा भाई? देखिए होता क्या है, जब हम कॉट ए माइनस बी लगाते हैं ना तो बाई सिमेट्री एक cot B minus cot A हो जाता है। जब यहाँ पर आप माइनस वाला फॉर्मूला लगाएंगे ना तो यहाँ पर प्लस हो जाएगा, यहाँ पर माइनस हो जाएगा, क्योंकि सिमेट्री इसी प्रकार से हो जाएगी, इसी प्रकार से सिमेट्री में लिखा गया है ना। तो हम यहाँ पर कॉट ए प्लस बी का फॉर्मूला लगाते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, cot two x into cot x minus one upon cot x plus cot two x, और इधर क्या है कॉट थ्री एक्स।
अब हम इसका कर दें क्रॉस मल्टीप्लाई। अब आप कहेंगे ये मेथड क्यों लगाया आपने? देखिए हमारे पास फार्मूला कॉट टू एक्स का भी था, भयंकर फार्मूला था, है, cot square x minus one point two cot A, cot three x का भी होता है। तो हमने कहा भाई मेरे पास तीन एंगल थे, थ्री एक्स था, टू एक्स था और एक्स था, तो मैंने इन तीनों को इंटर रिलेट कर दिया, थ्री एक्स को कर दिया टू एक्स प्लस एक्स, इस प्रकार से लगाया। जब क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो कॉट थ्री एक्स इसके साथ भी जाएगा और इसके साथ भी जाएगा, तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा cot three x into cot x plus cot three x into cot two x is equal to ये क्या है, cot two x into cot x minus one. अब अपने प्रूफ पे आओ, इस माइनस वन को इधर शिफ्ट कर दो तो ये प्लस का वन हो जाएगा, है ना, और ये दोनों स्टेप उधर शिफ्ट कर दो, दोनों निगेटिव आ जाएंगे, तो ये वन इधर आ जाएगा और उधर क्या लिखा है, उधर लिखा है cot two x into cot x, और ये दोनों स्टेप उधर ले जाओ, minus cot three x into cot x minus cot three x into cot two x. ध्यान से देखिए प्रूफ वही आ रहा है आपका, cot x cot two x cot x cot two x minus cot two x cot two x cot three x minus cot x cot three x is equal to one. तो this is the proof of this question number 22। Okay, note down it. देखिए क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा ही सेहतमंद इसका आंसर है कि टेन फोर एक्स को ये लिख के लाना है। थोड़ा एक दिमाग लगा लीजिए बस, केवल यहाँ पर जो एंगल फोर एक्स है ना, ये एक्स के टर्म में आ जाए। तो हमारे पास एक फार्मूला टेन टू एक्स का पहले से विद्यमान है कि टेन टू एक्स को ले सकते हैं two tan x upon one minus tan square x, ये हम जानते हैं। टू एक्स का मतलब जो भी यहाँ एंगल होगा उसको हाफ कर देंगे, ठीक है। अब जरा देखिए आपका एंगल है फोर एक्स, तो फोर एक्स को हम टू इंटू टू एक्स ले सकते हैं। तो जब ये फार्मूला हम ये वाला फार्मूला यहाँ अप्लाई करेंगे ना, तो टू इंटू एक्स ये पूरा एक्स कहलाएगा, यानी जो एक्स है ना वहां पर वो टू एक्स होगा। तो फार्मूला क्या बन जाएगा, two tan two x upon one minus tan square two x. समझ में आ गया होगा। यानी जो भी ये एंगल है ना, जैसे यहाँ टेन टू एक्स था तो उसको आधा कर दिया, एक्स कर दिया, टेन फोर एक्स है उसको आधा कर दिया, टू एक्स कर दिया। अब टेन टू एक्स का फिर फॉर्मूला यहाँ लगाओ, तो चूंकि लेंदी फॉर्मूला रहेगा तो ऐसे करेंगे हम टू, ये न्यूमरेटर जो है ना यहाँ क्या लिखेंगे, टू टेन एक्स अपान, थोड़ा यहाँ से स्टार्ट करते हैं ना, थोड़ा सा इसमें प्लॉट इधर खाली पड़ा हुआ है इसलिए इसको हम यहाँ से लिखते हैं, यहाँ से थोड़ा ऑकवर्ड लग रहा है लेकिन अब करेंगे आप। देखिए टू है, इस टेन टू एक्स को हम क्या लिखेंगे, two tan x upon One minus tan square x. अब अगर ये डिनोमिनेटर में इसके नीचे लिखेंगे दिक्कत आएगी, तो मैंने क्या किया, इस न्यूमरेटर को ब्रैकेट में बंद करके बीच में डिवाइड का साइन लगा दिया है ना, वन माइनस। ये टेन टू एक्स का फॉर्मूला क्या है, two tan x upon one minus tan square x का होल स्क्वायर यहाँ पर लिखा हुआ है। अब आप अपने डेरिवेशन पे भी जाएंगे, बाद में जाएंगे, थोड़ा इसको देख लें। ऊपर क्या लिखा है, फोर टेन एक्स है ना, नीचे क्या लिखा है, one minus tan square x. अभी हम इसको डिवाइड का साइन ही लिखेंगे। अब यहाँ देखिए, ये स्क्वायर इस पे भी चढ़ेगा और इस पे भी चढ़ेगा, ठीक है। जब एलसीएम ले लोगे तो ये आएगा one minus tan square x का whole square minus two tan x का whole square upon one minus tan square x का होल स्क्वायर। अभी हम कुछ नहीं कर रहे हैं, अभी केवल इसको मैथमेटिकली सॉल्व कर रहे हैं, थोड़ा छोटा कर रहे हैं, ठीक है। अब देखो ये चीज़ सेम दिख रही है, तो आप डिवाइड का साइन हटाएंगे, मल्टीप्लाई लगा के, और दूसरे वाले ब्रैकेट को हम इन्वर्स कर देंगे, पलट देंगे, ठीक है। इसके ऊपर से स्टेप नोट कर लीजिए, क्योंकि बहुत जगह हम लेते हैं क्वेश्चन लगाने में, इसको नोट कर लिया होगा, ठीक है। इसको रब किए दे रहे हैं हम। अब ज़रा यहाँ देखिए, ये क्या लिखा है, four tan x upon one minus tan square x, और ये मल्टीप्लाई लगा था, ये ऊपर चला गया, तो ये क्या बन जाएगा, one minus tan square x का होल स्क्वायर अपान, और इसका होल स्क्वायर खोल दो, a minus b whole square क्या होता है, a square plus b square minus two a b. Square थोड़ा बड़ा खतरनाक लगा हुआ है, तो ए स्क्वायर बोले तो वन, बी स्क्वायर बोले तो tan power four x minus two a b बोले तो टू टेन स्क्वायर एक्स, और ये क्या लिखा है, minus four tan square x. जरा ध्यान से देखिए, ये पूरी चीज एक पावर को कैंसिल कर देगी, ऊपर क्या बचेगा, ऊपर बचेगा four tan x in bracket one minus tan square x, और नीचे क्या बचेगा, one plus tan to power four x minus four tan square और two tan square, six tan square x. और यही हमको लगता है आपका राइट हैंड साइड है, ये बगल में पड़ोस में है, ठीक है। तो ये प्रूफ हो गया जाकर के, ठीक है। थोड़ा राइटिंग गंदी है, बार बार हम कहते हैं, लेकिन चूंकि बोलते भी जाते हैं इसलिए समझ में आ रहा है कि हम लिख के आ रहे हैं, वैसे ठीक ही लिख रहे हैं, और गंदी है तो क्या करें, राइट हैंड साइड को थोड़ा साफ साफ लिखे दे रहे हैं, राइट हैंड साइड कम से कम एक चीज़ तो साफ हो। तो this is the question number 23, ठीक है। ये क्वेश्चन कह रहा है कि cos four x is equal to one minus eight sine square x into cos square x. देखिए ध्यान से, cos four x में वन कहाँ से आएगा, तो हमारे पास cos two x का एक फार्मूला अभी हमने बताया था जिसमें वन माइनस आया था, cos two x हो गया बताया था one minus two sine square x, याद करिए अभी थोड़ी देर पहले हम बता रहे थे।
तो वन माइनस इसी में दिख रहा है आपको, और ये एंगल इसका जब टू एक्स था ना, ये एंगल इसका आधा हो गया है, यानी इसको हम चाहें तो one minus two sine square two x लिख सकते हैं। और इसका मतलब क्या होता है, साइन स्क्वायर टू एक्स तो साइन टू एक्स का होल स्क्वायर होता है। और साइन टू एक्स का फार्मूला अभी हम बता चुके हैं कि साइन टू एक्स को लिख सकते हैं two sine x into cos x, ये साइन टू एक्स का फार्मूला होता है। तो यानी कि इसको हम लिख सकते हैं वन माइनस टू, इसको लिख सकते हैं two sine x into cos x का होल स्क्वायर। होल स्क्वायर जब अप्लाई करेंगे तो वन माइनस टू ये क्या आएगा, four sine square x into cos square x, तो फोर टू ज़ा एट, तो one minus eight sine square x into cos square x. देखिए चलिए प्रूफ दिया, अच्छी बात है, यही राइट हैंड साइड है, अच्छी बात है, प्रूफ हो गया हमारा। लेकिन इसमें यह भी कर सकते हैं कि साइन स्क्वायर को लिख दें one minus cos square x और ब्रैकेट खोल दें तो पूरा सिस्टम कॉस में भी कन्वर्ट हो सकता है, या कॉस स्क्वायर को लिख दें one minus sine square x तो पूरा सिस्टम साइन में भी कन्वर्ट हो सकता है। तो ये डिपेंड करता है कि आपका कौन सा फॉर्मेट वहां दिया गया है, तो ऑन स्पॉट आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि which formula you have to apply. तो this is question number 24। Last 25 उसको देखते हैं जरा। देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि cos six x is equal to, ये खतरनाक टाइप का सिस्टम है। पहली बात, इस जो हमको प्रूफ करके लाना है उसको दिमाग लगाइए। इस प्रूफ में पहली बात तो एंगल x हो चुका है, यानी सिक्स एक्स तो कुछ भी नहीं है, ठीक है, और पूरा सिस्टम कॉस में है, बस ये दिमाग लगाना है। तो पहले तो आपको एल एच एस ले लेना है, ले लिया हमने कॉस सिक्स एक्स। देखो इसमें हम एक फार्मूला हमारे पास कॉस थ्री एक्स का होता है, तो कॉस थ्री एक्स का जो फार्मूला होता है वो क्या होता है, three cos cube x minus four cos x. ये कॉस का उल्टा लिख दिया, four cos cube x minus three cos x, ये कॉस थ्री एक्स का फॉर्मूला होता है। एक्चुअली साइन थ्री एक्स और कॉस थ्री एक्स बहुत क्लोज टू ईच अदर होते हैं, यानी कि जो भी यहाँ पर एंगल है ना उसका थ्री से डिवाइड कर दिया गया है। चूंकि यहाँ एंगल सिक्स एक्स है तो जब ये फॉर्मूला अप्लाई करोगे तो यहाँ पर टू एक्स आ जाएगा, थ्री से डिवाइड कर दोगे ना तो इसको क्या लिख सकते हैं, इसको लिखते हैं फोर कॉस क्यूब एक्स बोले तो two x minus three cos x बोले तो टू एक्स, ठीक है। अच्छा, इस क्यूब का मतलब क्या होता है, इस क्यूब का मतलब cos two x whole to power three minus three cos two x. अब अपने प्रूफ पे देखिए, प्रूफ में आपको टू एक्स नहीं लाना है पहली बात, और पूरा सिस्टम कॉस में होना है दूसरी बात। इसका मतलब ये हुआ कि कॉस टू एक्स का वो फॉर्मूला जो केवल कॉस में होता है, तो हमने कॉस टू एक्स का बताया है one minus sorry two cos square x minus one, बस ये अप्लाई कर दो, आंसर आ गया। तो देखिए इसको क्या लिखेंगे, two cos square x minus one का whole cube minus three one, इसको क्या लिखेंगे, two cos square x minus one. अब सिंपल मैथमेटिक्स, आपको a minus b whole cube खोलना है, फोर बाहर लिखा रहेगा, a minus b whole cube क्या होता है, ए क्यूब, मतलब टू कॉस स्क्वायर एक्स का whole cube minus b cube यानी वन का cube minus three into a, a बोले तो two cos square x into b बोले तो वन, और आएगा ए माइनस बी मतलब two cos square x minus one. ये हमने a cube minus b, a minus b whole cube होता है, a cube minus b cube minus three a b a minus b, ये a cube minus b cube का फॉर्मूला होता है। ये फोर बाहर लिखा है इसलिए हम इस ब्रैकेट को यहाँ बंद कर देते हैं, और ये जो है माइनस का three in bracket two cos square x minus one लिखा रहने दीजिए। अब देखिए इसको खोलते हैं तो दो दूनी चार दूनी आठ, आठ into cos to power, power power का मल्टीप्लाई हो जाता है तो ये सिक्स एक्स हो जाएगा, माइनस वन का क्यूब वन माइनस तीन दूनी छः, six cos square x in bracket two cos square x minus one bracket close minus, इसको खोल दो, six cos square x minus minus plus three. अब देखो, अब पूरे ब्रैकेट खोलो, ये फोर भी अंदर जाएगा, अच्छा फोर को बाद में ले जाओ, फोर लिखा रहने दो, ये क्या आएगा eight cos power six x minus one minus, ये जब सिक्स कॉस स्क्वायर एक्स अंदर जाएगा तो सिक्स टू जा twelve, twelve cos power four x plus six cos square x minus six cos square x plus three. अब इस फोर को अंदर ले जाओ, पूरा ब्रैकेट खोल दो उठा करके, ठीक है। ऊपर हम सॉल्व थोड़ा सा साफ करेंगे क्योंकि थोड़ा सा ज़्यादा लंबा क्वेश्चन है, लंबा मतलब इन द सेंस गंदी राइटिंग की वजह से लंबा लग रहा है, अदरवाइज इसमें तो दो क्वेश्चन लग सकते हैं। फोर अंदर जाएगा तो चलो बत्तीस, बत्तीस cos power six x minus one से करोगे तो फोर आएगा, बरसों का अड़तालीस तो माइनस का अड़तालीस कॉस्ट पावर फोर एक्स, चार संग चौबीस प्लस का चौबीस cos square x minus six cos square x plus का थ्री। अब थोड़ा कैलकुलेट कर लो, देखो बत्तीस कॉस्ट पावर सिक्स एक्स आएगा, अब सिक्स से छोटी पावर कौन है फोर, तो माइनस का forty eight cos power four x आएगा, और चौबीस माइनस छः अठारह प्लस का अठारह कॉस स्क्वायर एक्स आएगा माइनस का वन, यही आपका राइट हैंड साइड है। दिमाग क्या लगाया हमने, अब आप कहेंगे दिमाग नहीं आपको आता था क्वेश्चन, मास्टर हो चूतिया बनाते हो, नहीं नहीं, दिमाग हमने ये लगाया कि इस तरीके से सॉल्व किया जाएगा। ओके, इसको लगा लीजिएगा। Next in the next video. नमस्कार।